हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, छब्बीस सितंबर दो हज़ार अठारह के Prelims Updater सीरीज में आपका स्वागत है। आज का जो पहला आर्टिकल आया है वह है ई विधान के बारे में। तो क्या है ई विधान, इसके बारे में हम जानते हैं, फिर इसका कंटेक्स्ट को हम यहाँ पे देखेंगे। देखो कंटेक्स्ट पहले आपको बताता हूँ। कंटेक्स्ट ये है कि अभी दो दिन की एक वर्कशॉप है या नेशनल ओरिएंटेशन वर्कशॉप है, वो आयोजित की गई ई विधान को लेके। तो उसके अंदर काफ़ी बातें हैं वो की गई हैं। तो पहले हम देखते हैं कि ई विधान है क्या। ई विधान का देखो मतलब सीधा है कि विधानसभा मतलब लेजिस्लेटिव असेंबली का जो काम होता है उसको ई का मतलब क्या होगा कि डिजिटल बनाना है। मतलब साफ साफ ये है कि विधानसभा का जो काम है उसको पेपरलेस कार्य प्रणाली में कन्वर्ट करने के लिए या फिर डिजिटल करने के लिए बेसिकली ई विधान प्रोग्राम है वो स्टार्ट है वो किया गया था। तो बेसिकली यह एक मिशन मोड प्रोजेक्ट है जिसका एक मेन मोटो ये रखा गया है कि विधानसभा का काम है वो पेपरलेस किया जा सके, कागजी कार्रवाई हो कम हो, सारा काम डिजिटल हो सके, इससे ट्रांसपेरेंसी बनी रहेगी, अकाउंटेबिलिटी भी बनी रहेगी और करप्शन वगैरह के मामले भी कम होते रहेंगे। और जिन भी लोगों को कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिएगी वो कोई भी ऑनलाइन जो पोर्टल है उसके ऊपर से गवर्नमेंट के द्वारा सारी इन्फॉर्मेशन अपलोड है वो कर दी जाएंगी। अभी तक तो देखो क्या होता है, सारा काम है वो क्या होता है विधानसभा में पेपर्स पे होता है। तो अगर किसी को कोई भी न्यूज़ वगैरह या इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है तो उसके लिए काफ़ी लंबी मशक्कत करनी पड़ती है। बट अगर वही सारा काम है अगर वो एक तरीके से किसी पोर्टल पे वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जाए तो जिस भी पर्सन को विधानसभा के काम की या डाटा की कोई भी जरूरत है वो वहाँ से उस डाटा को कलेक्ट है वो कर सकता है। देखो जैसे कि लोकसभा है, राज्यसभा के सेशंस हैं। पहले ये जब हमारा देश आज़ाद हुआ था उस टाइम ऐसा कोई प्रावधान नहीं था कि लोकसभा और राज्यसभा के जो सेशंस हैं उनको लाइव दिखा जाए। बट आज के टाइम हम देखते हैं कि लाइव देख पाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे देश में डेमोक्रेसी है और डेमोक्रेसी का मतलब ये होता है कि जनता का शासन होना चाहिए, मतलब जनता को पता होना चाहिए कि एक्चुअली हो क्या रहा है। और इसीलिए लोकसभा और राज्यसभा के जो चैनल्स हैं फिर उनकी जो भी मीटिंग्स वगैरह होती हैं वो मेनली लाइव रखी जाती हैं ताकि आम जनता तक भी उनकी पहुंच है वो बनी रहे। और इसीलिए अब ये किया जा रहा है कि पोर्टल बनाए जा रहे हैं ये विधान विधानसभाओं के लिए ताकि वहाँ पे विधानसभा से संबंधित सारे कार्य की डिटेल्स हैं वो अवेलेबल रहेगी। तो अभी कंटेक्स्ट क्या रहा कि गवर्नमेंट का जो ई विधान मिशन मोड प्रोजेक्ट है इसी के लिए दो दिन की एक वर्कशॉप है वो आयोजित की गई थी जिसका नाम है यहाँ पे N E V A. N E का मतलब तो है न्यू, we का मतलब विधानसभा, यहाँ पे तो आपको ध्यान रखना विधानसभा असेंबली, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है यहाँ पे। देखो बात यह कि विकेंद्रीकृत डिजिटल पहल है, मतलब डिसेंट्रलाइज्ड डिजिटल एक तरीके से आप बोल सकते हो कि एक इनिशिएटिव है जो कि विधानसभा के जो भी काम है वो जो भी फंक्शंस है उन सबको डिजिटल रखने के लिए है, पेपरलेस में कन्वर्ट करने के लिए है। तो इसके लिए एक मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च किया गया है जिसका नाम है M N E V A, जो कि मोबाइल एप्लीकेशन है जिसमें कोई भी पर्सन है वो कोई भी विधानसभा की इंफॉर्मेशन है वो वहाँ से ऑनलाइन प्राप्त है वो कर सकता है। तो हमें ध्यान रखना है कि ई विधान प्रोजेक्ट है वह क्या है। चलो आप कमेंट बॉक्स में ये बताना कि पहला ऐसा कौन सा स्टेट है जिसने ई विधान जो प्रोजेक्ट है इसको मतलब एक तरीके से अडोप्ट है वो क्या था। इसके बारे में आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कैसा कौन सा स्टेट है जिसने विधानसभा के सारे काम को डिजिटल है वो कर दिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट जो आर्टिकल आया है वो आया है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फाउंडेशन के बारे में, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के बारे में।
कंटेक्स्ट क्या है, देखो पहले हम वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फाउंडेशन के बारे में जानते हैं या वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम पहले अच्छे से डिस्कस है वो करते हैं, फिर हम कंटेक्स्ट की तरफ चलेंगे। देखो World Wildlife Fund for Nature है, जिसे मैंने डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के नाम से जानते हैं, यह बेसिकली एक एन जी ओ है। ये आपको ध्यान रखना है कि नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। अब ये बनाया गया था बेसिकली नाइनटीन सिक्सटी वन में, ठीक है। इसका मेन काम क्या है वो देखते हैं। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड का काम ये है कि देखो वाइल्ड एनिमल है, इसको कंजर्व करना, इसको प्रिजर्व करना, इसके साथ ही ह्यूमन का जो इम्पैक्ट हो रहा है, ह्यूमन का इंटरफेरेंस की वजह से जो वाइल्ड लाइफ का नुकसान हो रहा है हैबिटेट वगैरह का, उसको कम करना, मतलब ह्यूमन का जो इम्पैक्ट है इन्वायरमेंट के ऊपर उसको कम करना, इसके लिए बेसिकली ये काम है वो करता है। तो इस फंड के अंदर जो पैसा होता है उसका यूज है वो यहाँ यहाँ किया जाता है। अब आपके दिमाग में एक बात आई होगी कि भाई तो फिर ये पैसा आता कहाँ से है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड में। देखो ये पैसा आता है वो डिफरेंट गवर्नमेंट प्रोवाइड करवाती हैं या फिर जो एन जी ओ वगैरह हैं और भी और भी इंस्टीट्यूट वगैरह हैं वो बेसिकली फंडिंग के तहत पैसा यहाँ पे देती हैं। यूनाइटेड स्टेट यूनाइटेड स्टेट्स है और भी काफ़ी सारे ग्रुप्स है, वो बेसिकली पैसा वो यहाँ पे प्रोवाइड है वो करवाते हैं। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड है, इसका जो हेडक्वार्टर है वो स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में है। नाइनटीन सिक्सटी वन में इसे बनाया गया था, जैसा कि मैंने आपको बताया गया था। इसका मोटो ये है फॉर ए लिविंग प्लेनेट, मतलब देखो सीधी सी बात ही है कि एनिमल्स हैं उनका भी अर्थ के ऊपर इतना ही अधिकार है जितना इंसानों का है, तो इसलिए सबको साथ रहना है, तो उनको भी सपोर्ट है वो हमें प्रोवाइड करवाना है। ऐसा नहीं है कि इंसान है वो एनिमल्स के जो भी हैबिटेट वगैरह है उनको खत्म कर दे या उनको नुकसान पहुंचाए। अब देखो यहाँ पे जैसा मैंने आपको एक चीज़ बताई, एक इंपॉर्टेंट बात ही है कि इनके द्वारा एक रिपोर्ट जारी की जाती है, वो कौन कौन से वो देखते हैं। एक रिपोर्ट है जिसका नाम है लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट। ये लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट है, ये वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के द्वारा लॉन्च रिलीज है वो की जाती है। हर दो साल में रिलीज है वो की जाती है। नाइनटीन नाइनटी एट से बेसिकली इसको स्टार्ट है वो किया गया था, मतलब उन्नीस सौ अट्ठानवे में पब्लिश हुई, फिर दो हज़ार में, फिर दो हज़ार दो में, ऐसे हर दो साल में रिपोर्ट है वो आती है। और इसमें किन कौन से पैरामीटर्स को यूज किया जाता है, एक तो यूज किया जाता है लिविंग प्लेनेट इंडेक्स और एक इकोलॉजिक फुटप्रिंट। मतलब इकोलॉजिक फुटप्रिंट फुटप्रिंट का मतलब क्या हो गया कि हमारा इकोलॉजिकल इन्वायरमेंट है इसके ऊपर क्या क्या इम्पेक्ट पड़ रहा है, इस फुटप्रिंट को बेसिकली कैलकुलेट है वो किया जाता है और उसी के आधार पर लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट है वो जारी की जाती है। तो ये कुछ इसमें फैक्ट्स था जिसके बारे में यूपीएससी बेसिकली पूछ सकती है। अब चलते हैं हम कंटेक्स्ट की तरफ। देखो कंटेक्स्ट ये है कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड है ना, इसके द्वारा एक प्रोजेक्ट चलाया गया था, एक प्रोग्राम था जिसका नाम था टी मल्टीप्लाई बाई टू, मतलब टाइगर की जो पॉपुलेशन है उसको डबल करना है। कब तक ये करना है? दो हज़ार बाईस तक। ये जो टी मल्टीप्लाई बाई टू वाला प्रोजेक्ट है या टी गुणा दो बोल सकते हो कि मतलब टाइगर्स की पॉपुलेशन डबल करना, ये बेसिकली दो हज़ार दस में अडोप्ट है वो किया गया था। दो हज़ार दस में क्या हुआ था कि सेंट पीटर्सबर्ग टाइगर समिट हुआ था। कहाँ पे हुआ था? ऑब्वियसली रसिया में। और वहाँ पे सबमिट के तहत ये बात की गई थी कि भाई टाइगर्स की पॉपुलेशन है वो लगातार कम हो रही है, इनका आवास है वो खतरे में जा रहा है, और इसीलिए इस चीज़ पे फोकस किया गया कि क्यों ना टाइगर कंजर्वेशन पे ध्यान दिया जाए, टाइगर का जो इन टाइगर का जो एरिया है जहाँ पे रह रहे हैं वो आवास एरिया से आप बोल सकते हो, उस वाले एरिया को प्रोटेक्ट करना है। इसके साथ ही ह्यूमन का जो इम्पैक्ट है, ह्यूमन का जो इंटरफेरेंस है, इन सबको कम करने के लिए और टाइगर की जनसंख्या को डबल करने के लिए बेसिकली ये आया था। तो एक तो यूपीएससी पूछ सकती है सेंट पीटर्सबर्ग टाइगर समिट में क्या बात थी, या पूछ सकती है टी मल्टीप्लाई बाई टू के यह है क्या, किससे रिलेटेड क्या है। तो हमें इसके बारे में पता होना चाहिए कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फाउंडेशन के द्वारा एक इनिशिएटिव है वो लिया गया था। तो अभी हुआ क्या, ये जो टाइगर्स की पॉपुलेशन डबल करनी थी, इस प्रोग्राम के तहत ही नेपाल वर्ल्ड की पहली ऐसी कंट्री बनी है जिसने अपने देश के अंदर जो भी टाइगर की पॉपुलेशन थी उसको डबल कर दिया है। देखो दो हज़ार नौ की बात करें तो नेपाल के अंदर टाइगर की पॉपुलेशन थी एक सौ इक्कीस और जब दो हज़ार अठारह में बात की जाए तो आज टाइगर की पॉपुलेशन है दो सौ पैंतीस। मतलब नेपाल वर्ल्ड की पहली ऐसी कंट्री बनी है जिसने टाइगर की पॉपुलेशन को डबल कर लिया है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फाउंडेशन का जो प्रोजेक्ट था उसके तहत। तो ये कंटेक्स्ट बना है और उसके ऊपर ही बेसिकली यूपीएससी क्वेश्चन से वो काफ़ी तरीके से पूछ सकती है। अब देखो टाइगर्स की अगर हमें पॉपुलेशन है उसको बढ़ाना है, उसको कंजर्वेशन प्रोवाइड करवाना है, इसके लिए सबसे अहम बात तो है कि एक राजनीतिक इच्छा शक्ति मतलब पॉलिटिकल will की हमें जरूरत होगी। इसके साथ ही जो इसकी शिकार वगैरह पोचिंग होती है उसको हमें रोकना होगा, तस्करी वगैरह है इलीगल तरीके से उसको हमें कहीं ना कहीं रोकना होगा। इसके साथ ही जो ट्रेनिंग है रेंजर्स वगैरह को वो प्रोवाइड करानी होगी ताकि तस्करी जैसी चीज़ें हैं इनके ऊपर भी लगाम लगे जा सके और इनके जो आवाज़ को है वो कंजर्व किया जा सके। इसके साथ ही जो इलीगल ट्रेड होता है टाइगर का जो कि अनऑथोराइज्ड है उसको रोकना होगा। तो ये कुछ इसके मेन मोटो भी रखे गए हैं कि इन इन चीज़ों पर भी हमें फोकस है वो करना है। इसी के साथ ही देखो एक चीज़ और है वो आती है जिसपे यूपीएससी पूछ सकती है, वो है कि C A oblique T S standards है क्या। C A oblique T S standard है उसका मतलब है कंजर्वेशन एश्योर्ड टाइगर स्टैंडर्ड्स, मतलब टाइगर के जो आवास हैं जैसे कि नेशनल पार्क हो गया या फिर वाइल्ड लाइफ इंस्टीट्यूट हो गया कुछ और भी, वहाँ पे जो टाइगर को कंजर्व करने के लिए जो स्टैंडर्ड्स हैं जो गाइडलाइंस हैं वो फुलफिल की जा रही है नहीं की जा रही। देखो जैसे कि कोई भी स्कूल होती है, अगर किसी भी स्कूल को अगर आपको निर्माण करना है, नई स्कूल खोलनी है, तो उसके लिए कुछ गाइडलाइंस को फॉलो करना पड़ता है कि स्कूल में पीने का फिल्टर पानी होना चाहिए, इतना एरिया होना चाहिए, वहाँ पे प्लेग्राउंड वगैरह होना चाहिए। खैर वो अलग बात है कि आज के टाइम पे काफ़ी धांधलेबाजी या करप्शन की वजह से क्या है कि फॉर्मेलिटीज़ को डॉक्यूमेंट्स में कंप्लीट होते हैं, बाकी रियल लाइफ में नहीं हो पाती है। बट एक्चुअली प्रॉपर गाइडलाइंस होती हैं उनको फुलफिल करना होता है। तो सेम उसी तरीके से जो सी ए टी एस स्टैंडर्ड्स हैं वो बेसिकली टाइगर्स के कंजर्वेशन के लिए बनाए गए हैं कि भाई ये स्टैंडर्ड्स हैं वो तो एटलीस्ट कंट्रीज के द्वारा फुलफिल होने चाहिए। मतलब अगर कोई भी कंट्री टाइगर कंजर्वेशन को फोकस कर रही है, नेशनल पार्क बना रही है, तो उसके लिए C A T S C A oblique T S standards हैं उनको फुलफिल करना जरूरी होगा। बट हो क्या रहा है आजकल कोई भी कंट्री को ढंग से फुलफिल नहीं कर रही है। अभी रिसेंटली कुछ डाटा भी आया था कि इंडिया है वो सी ए टी एस के जो स्टैंडर्ड्स हैं उनको बहुत कम ही यूज है वो कर रहा है, क्योंकि इसमें जो संरक्षण के जो गाइडलाइंस है जो मापदंड है वो प्रॉपर बहुत अच्छे बने गए हैं, जबकि उनको फुलफिल करने के लिए गवर्नमेंट को काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट है वो करना पड़ेगा और गवर्नमेंट अभी उससे बच रही है। तो एक कंटेक्स्ट था, सारी जो न्यूज़ थी वो हमने यहाँ पे देख ली है।
अब यहाँ पे बात आती है कि टाइगर रेंज कंट्रीज के बारे में कि देखो टाइगर रेंज कंट्री कौन कौन सी है, इस पे यूपीएससी पूछ सकती है कि टाइगर रेंज कंट्रीज का मतलब वो होता है कि वो कंट्री जहाँ पे टाइगर है वो फ्रीली मूव कर सकते हैं। ये बेसिकली एशियन कंट्रीज हैं, तेरह ऐसी कंट्रीज हैं एशिया के अंदर जिसमें नेपाल आता है, इंडिया आता है, बांग्लादेश आता है। तो ये कंट्रीज बेसिकली इसमें शामिल है वो है। तो जिनमें टाइगर फ्री मूव करता है उनको टाइगर रेंज कंट्रीज के नाम से जाना जाता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट जो आर्टिकल हमारा है वो है दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा के बारे में। कंटेक्स्ट ये है कि दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा है, इसको सौ साल कंप्लीट हो गए, मतलब एक तरीके से आप बोल सकते हो कि एक शताब्दी कंप्लीट हो गई है। तो उसी मौके पे इसके वापस से एक तरीके से मतलब इसके बारे में भी न्यूज़ है वो आई है। तो देखो सबसे पहली बात क्वेश्चन यहाँ पे क्या बन सकता है कि दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा वो सबसे पहले कब बनाई गई थी। देखो बेसिकली उन्नीस सौ अठारह में श्रीमती एनी बेसेंट है जिन उनके द्वारा बेसिकली दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा की स्टार्टिंग है वो की गई थी। क्यों क्यों जरूरत इसकी पड़ी थी? देखो बात ऐसी है कि आपको पता है कि आज़ादी से पहले साउथ इंडिया के जो स्टेट थे, जिनमें बेसिकली हम बात करें तमिलनाडु हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, कर्नाटक हो गया, केरला हो गया, इन स्टेट में क्या था कि हिंदी का बोलबाला काफ़ी कम था, मतलब वहाँ पे हिंदी के बारे में अवेयरनेस नहीं थी। तो गवर्नमेंट कांग्रेस ये चाहती थी उस टाइम की, मतलब उस टाइम की जो पार्टी थी वो ये चाहती थी कि यार ऑल इंडिया में एक ऐसी लैंग्वेज होनी चाहिए जिसकी हेल्प से हम लोगों को कम्युनिकेट, हम एक लैंग्वेज में हम उनको रख सकें। और इसीलिए ये प्रचार प्रसार अभियान चलाया गया ताकि साउथ इंडिया के अंतर्गत भी हिंदी को प्रमोट हो किया जा सके, हिंदी का प्रचार है वो किया जा सके लिए। तो हर साल ये सभा है वो आयोजित की जाती थी। स्टार्टिंग से इसके अध्यक्ष थे वो गांधी जी थे। तो जब तक गांधी जी की निधन नहीं हुआ था तब तक गांधी जी अध्यक्ष रहे, उसके बाद में इसके अध्यक्ष है वो टाइम टू टाइम चेंज होते रहे हैं। तो ये कुछ इसके बारे में फैक्ट्स थे जो हमें यहाँ पे ध्यान है वो रखने हैं। चलो आप ये बताइए कमेंट बॉक्स में कि एनी बेसेंट है वो एक्चुअली कांग्रेस की अध्यक्ष है वो कब बनी थी और कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष है वो कौन थी, इसके बारे में आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पे बन जाता है। जैसा मैंने आपको बताया कि दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा है वो दक्षिणी राज्यों में हिंदी को प्रमोट करने के लिए, हिंदी टीचर्स की ट्रेनिंग है उसको सपोर्ट देने के लिए बेसिकली स्टार्ट है वो किया गया था। तो अभी उसको सौ साल कंप्लीट है वो हो गए हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल आया है वो आया है यहाँ पे, वह है सेवरे एक्यूट मॉल न्यूट्रिशन के बारे में। तो ये वर्ड क्या होता है कि सेवरे एक्यूट मॉल न्यूट्रिशन। देखो सेवरे का मतलब होता है संकट या बहुत ही ज्यादा, मतलब तीव्र आप इसे बोल सकते हो या काफी संकटग्रस्त, उसको बोलते हैं सेवरे। एक्यूट मॉल न्यूट्रिशन का मतलब, माल न्यूट्रिशन का मतलब हो गया कुपोषण की समस्या। देखो कुपोषण ऐसा नहीं होता कि खाने की कमी से ही कुपोषण होता है। अगर हम खाने में जो भी संतुलित आहार है अगर वो क्वालिटी हम ढंग से नहीं ले रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा खा लेते हैं, मोटापा भी एक तरीके से माल न्यूट्रिशन का ही एग्जाम्पल है वो आता है। मतलब कम खाना भी माल न्यूट्रिशन में है और ज़्यादा खाना भी माल न्यूट्रिशन में ही आता है। एक संतुलित एक बैलेंस आहार जो है फूड है वो हमारी लाइफ में होना चाहिए। तो जो बात हम यहाँ पे करें कि हमारे अभी एक डाटा पब्लिश हुआ है कि ऑल ओवर वर्ल्ड में जो severe acute sorry acute malnutrition की प्रॉब्लम है उसमें टू थर्ड जो पीपल्स हैं या टू थर्ड जो बच्चे हैं बेसिकली वो एशिया के हैं। मतलब ऑल ओवर वर्ल्ड में मान लो कि सौ बच्चे हैं एक्चुअली मालन्यूट्रिशन से पीड़ित, एक्यूट मालन्यूट्रिशन से पीड़ित, मतलब बच्चे बहुत ही तीव्र जो भी आप बोल सकते हो कुपोषण से पीड़ित हैं, उसमें से टू थर्ड बच्चे हैं वो तो अकेले एशिया में रहते हैं, बाकी बच्चे वन थर्ड बच्चे वो हैं अफ्रीका से। मतलब यहाँ पे क्या इशारा हो रहा है कि एशिया के अंदर सेवरे एक्यूट मालन्यूट्रिशन की प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा है, मतलब कठोर मालन्यूट्रिशन है वो एशिया के अंदर बहुत ज़्यादा है। और इसका रिजल्ट क्या होता है, इसका रिजल्ट ये होता है कि हर साल जो भी बच्चे होते हैं, मैक्सिमम बच्चे जो कि जिनकी एज है वो पाँच साल नहीं हो पाते, उससे पहले उनकी डेथ है वो हो जाती है। क्यों? क्योंकि उनमें मालन्यूट्रिशन की प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा होती है। जो भी देखो मालन्यूट्रिशन के भी लेवल होते हैं, मतलब बहुत ही तीव्र मालन्यूट्रिशन होता है, उसकी वजह से बच्चों का वेट है वो उनकी हाइट के मुताबिक बहुत बहुत कम होता है। जैसे कि बच्चे की हाइट होगी चार फीट, जबकि बच्चों का वेट है अभी तो भी दस किलो बारह किलो, तो वो कहीं ना कहीं बहुत कम हो गया, मतलब जितनी हाइट है उसके मुताबिक वेट नहीं हो पाता है, वो हो जाता है यहाँ पे सेवियर एक्यूट मालन्यूट्रिशन। और ये प्रॉब्लम एशिया में काफ़ी ज़्यादा है। ऑल ओवर वर्ल्ड में जितने भी बच्चे होते हैं उसमें टू थर्ड बच्चे एशिया में पाए जाते हैं, इसके बाद में वन थर्ड बच्चे हैं वो अफ्रीका में होते हैं एक्यूट मालन्यूट्रिशन के पीड़ित बच्चे हैं। तो थोड़ा डाटा वगैरह आंसर राइटिंग में कहीं हम यूज है वो कर सकते हैं कि हमारे देश में मालन्यूट्रिशन के हालात कैसे हैं और हमें क्या स्टेप वगैरह उठाना चाहिए, वेस्टर्न कंट्रीज से भी हमें कुछ सीखना चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल आया हुआ है बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा प्रणाली के बारे में, बी एम डी के बारे में। देखो बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा प्रणाली है वो है क्या, इसका मतलब ये है कि हमारे जो इन्वायरमेंट है, जो वायुमंडल है, इसके अंदर कोई भी अगर मिसाइल का अटैक किया जा रहा हो या फिर बाहर से कोई मिसाइल का अटैक किया जा रहा हो, मतलब कोई अंतरिक्ष से कोई मिसाइल लॉन्च की जा रही हो या फिर एक कंट्री दूसरे कंट्री पे इन्वायरमेंट के अंदर ही कोई मिसाइल है वो मतलब फेंक रही हो या फिर लॉन्च कर रही हो, तो उससे बचने के लिए कवच है वो है बेसिकली बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा प्रणाली। मतलब इन्वायरमेंट के अंदर या बाहर के कोई भी अगर मिसाइल लॉन्च कर रहा है या मिसाइल फायर कर रहा है तो उससे बचाने के लिए जो कवच का काम करेगी वो होगी बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा प्रणाली। मतलब हवा में ही उस मिसाइल को खत्म कर देना है जो कि दुश्मन ने लॉन्च है वो की है। अब देखो है क्या, इंडिया ऐसी कंट्री बन गई है फिफ्थ नंबर की ऑल ओवर वर्ल्ड में जिसने बेसिकली बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा प्रणाली को कंप्लीट है वो कर लिया है। तो एक तो यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है कि इंडिया क्या पहली कंट्री है, तो जी ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब देखो इसमें दो चीजें हैं, जो ये बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा प्रणाली है ना, इसमें दो पार्ट होते हैं, एक तो होता है एक्सो एटमॉस्फेरिक डिस्टेंस वाला और एक होता है इंडो एटमॉस्फेरिक। आप इसे ऐसे याद कर सकते हो कि देखो एक तो एनवायरनमेंट के बाहर से एक अटैक हो सकता है, एक होता है एनवायरनमेंट के अंदर से। तो एनवायरनमेंट के बाहर से अटैक मतलब एक्सो एटमॉस्फेरिक डिस्टेंस से अगर अटैक हो रहा है तो उसमें क्या होगा, पृथ्वी जो डिफेंस व्हीकल है उसको यूज किया जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना कि पृथ्वी डिफेंस व्हीकल है वो एक्सो एटमॉस्फेरिक जो अटैक होंगे उनसे काउंटर करने के लिए, उनसे बचने के लिए काम करेगा। हमारी जो पृथ्वी मिसाइल्स हैं उनकी बात यहाँ पे की जा रही है, उनका डिफेंस सिस्टम है उसकी बात की जा रही है। इसकी रेंज होगी पचास से अस्सी किलोमीटर, मतलब हमारे एटमॉस्फेयर के बाहर से अगर अटैक हो रहा हो तो पचास से अस्सी किलोमीटर की रेंज में पृथ्वी डिफेंस व्हीकल है वो बाहर वाले अटैक को पहले ही खत्म है वो खत्म कर देगा, मिसाइल को नष्ट कर देगा।
दूसरा इसका पार्ट हो गया वो होगा एंडो एटमॉस्फेयर एंडो एटमॉस्फेरिक, मतलब कि कम ऊंचाई के लिए एडवांस एरिया डिफेंस मिसाइल, जो कि तीस किलोमीटर से कम हाइट वाली जो भी मिसाइल्स होंगी दुश्मन की उनको खत्म है वो कर देगा। तो आपको ये ध्यान रखना है कि बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा प्रणाली, इसमें दो चीजें हैं, एक तो इंडो और एक्सो। एक्सो का मतलब बाहर से जो मिसाइल लॉन्च की जा रही है अटैक के तौर पे, उसको खत्म करने के लिए तो है पृथ्वी डिफेंस व्हीकल, और एंडो जो एटमॉस्फेरिक मिसाइल अगर अटैक हो रहा है उसको खत्म करने के लिए advance area defence missile range है जिसकी तीस किलोमीटर और इसकी रेंज अलग। तो ये दोनों इफेक्ट आपको यहाँ पे ध्यान रखने हैं, इस पे यूपीएससी बेसिकली क्वेश्चंस बना सकती है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। नेक्स्ट जो आर्टिकल आया है वो है ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स के बारे में। कंटेक्स्ट ये है कि अभी recently ministry of housing and urban affair है उसके द्वारा ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स का डाटा है वो सामने पब्लिश किया गया है। उसमें आंध्र प्रदेश ने नंबर वन रहा है और उड़ीसा नंबर टू पे और मध्य प्रदेश नंबर थ्री पे। अब देखो ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स का मतलब क्या है। ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स का मतलब साफ साफ ये है कि वो जगह जहाँ पे रहने लायक हो, वहाँ पे अच्छा एनवायरनमेंट हो, लोगों के लिए स्टेबिलिटी हो, इकोनॉमिक कंडीशंस भी अच्छे हो, सोशल इंडिकेटर्स भी अच्छे हो, उन पैरामीटर्स के आधार पे ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स है वो तैयारी किया जाता है। मतलब वहाँ पे रहने लायक एनवायरनमेंट कैसा, सीधी सी बात ये है। अब उसमें फैसिलिटीज भी आ जाती हैं, वहाँ का एटमोस्फियर कैसा है, एनवायरनमेंट कैसा है, वो सारी चीज़ें इंक्लूड है वो हो जाती हैं। तो आंध्र प्रदेश को इसमें नंबर वन पे रखा गया है। जैसा कि आप लोग जानते हो कि गवर्नमेंट का एक मिशन चलाया गया था, अटल शहरी पुनर्जीवन और परिवर्तन मिशन, जिसको अमूर्त मिशन के नाम से जानते हैं। वो अमूर्त मिशन है वो बेसिकली आंध्र प्रदेश में बहुत अच्छे लेवल पे काम किया गया, उसमें उड़ीसा में अच्छे लेवल पे काम किया और मध्य प्रदेश में। तो इसी अमूर्त मिशन के जो डाटा है उसके आधार पे ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स है वो ministry of housing and urban affair के द्वारा रिलीज है वो किया गया है। इसमें देखो बेसिकली चार पैरामीटर्स को यूज किया जाता है। पहला पैरामीटर तो है कि संस्थागत प्रबंधन, मतलब संस्था के द्वारा मैनेजमेंट प्रबंध कैसा है, गवर्नेंस कैसी है, ये यूज किया जाता है। इसके साथ सोशल कंडीशन कैसी है उसको यूज किया जाता है, सोशल इंडिकेटर्स को यूज है वो किया जाता है। इसके साथ ही जो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स कहते हैं, इकोनॉमिक हालात कैसे हैं, उनको यूज किया जाता है। और लास्ट में आता है इंफ्रास्ट्रक्चर, कि उस सिटी में या उस शहर में आप बोल सकते हो कि वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरीके से डेवलप हो रहा है, उन सारी चीज़ों को पैरामीटर्स को ध्यान में रखते हुए ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स है वो पब्लिश किया जाता है। तो ये तो थी आज की हमारी डिस्कशन। फिलहाल की डिस्कशन में इतना ही है। तो thank you very much for discussion.